omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं पाँच नवंबर की ईश्वर की। परमपिता परमात्मा का वफादार बनना, उनकी बातों को मान के चलना और फिर उस कारण से उनकी मदद पाना, ये सब कुछ आज के वरदान में हम डिस्कस करेंगे। परमात्मा अपने ही शब्दों में कहते हैं, आज्ञाकारी बन बाप की मदद व दुआओं का अनुभव करने वाले सफलता मूर्त भव। बाप की आज्ञा है, मुझ एक को याद करो। परमात्मा कहते हैं, मुझ एक को याद करो, औरों को मत याद करो, क्योंकि अंतमति सोगति, लास्ट के समय पर शरीर छोड़ते समय क्या याद आता है, किस चीज़ की प्रैक्टिस करी है, क्या याद करने की प्रैक्टिस करी है, इंसान को, चीज़ों को, वस्तुओं को, घर बार को, दौलत को, नाते पोती पोतियाँ, उनको याद करने की कोशिश करी है, प्रैक्टिस करी है कि परमात्मा को याद करने की कोशिश करी है। याद करना मतलब याद तो हम करते हैं हर किसी को, लेकिन हमारे दिल किससे जुड़ा हुआ है। एक बाप ही संसार है, इसलिए दिल में सिवाय बाप के और कुछ भी समाया हुआ ना हो। औरों के साथ में निमित्त, हम उनके साथ में रोल निभा रहे हैं, निमित्त हैं, मुसाफिर हैं, कुछ समय के लिए मिले हैं। हर जन्म में अलग भाई बहन, माता पिता, हस्बैंड वाइफ होते हैं, तो हम सब मुसाफिर हैं कुछ समय के लिए। एक मत, एक बल, एक भरोसा। एक मत परमात्मा की मत, एक बल परमात्मा के बल से आगे बढ़ना है और एक के ऊपर ही भरोसा करना है। जहाँ एक है वहाँ हर कार्य में सफलता है, लेकिन जहाँ अनेक हैं वहाँ पे कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। ऐसे मत करो, वैसे करो, ऐसे ना करो, ऐसे करके देखो। उनके लिए कोई भी परिस्थिति को पार करना सहज है, लेकिन उसमें क्या है, एक के ऊपर डिपेंडेंट। आज्ञा पालना करने वाले बच्चों को बाप की दुआएं मिलती हैं, दुआएं मिलती हैं, गाइडेंस मिलती है, इसलिए मुश्किल भी सहज हो जाता है। तो दुआएं किस तरीके से मिलती हैं? कोई कार्य है जो कि अगर नहीं हो रहा है तो वहाँ पर किसी न किसी तरीके से रास्ते खुल जाते हैं, गाइडेंस मिल जाती है, बुद्धि के ताले खुल जाते हैं, सॉल्यूशंस निकल आते हैं। तो ये सब कुछ पॉसिबल है परमपिता परमात्मा के अपने ही blessings के द्वारा, जो कि हम हर दिन सुनते हैं। परमात्मा हर दिन हमें blessings देते हैं। इन ब्लेसिंग के हिसाब से अगर हम हर दिन अपना जीवन बिताएंगे और इनको जितना हो सके अपने जीवन में अगर हम उतारते हैं, इन blessings को याद करके आज परमात्मा ने क्या कहा था मुरली में, और वो चेंजेस अगर हमारे अंदर आते हैं तो वो चेंजेस हमारे संस्कार बन करके हमारे साथ अगले जन्म में जाते हैं, जो कि सिर्फ अगले जन्म में जा सकते हैं, बाकी सब कुछ यहाँ जाने वाला है। omshanti इसके साथ।